अज हम एक नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वन्संग्रशना पिसले वीडियो में हमने देखा था कि हिंदी का जितना भी आपके हिंदी के बार में इंट्रोड़क्शन हो सकता है जो एक्षाम के पॉइंट इस इंपोर्टेंट है वो हमने उस वीडियो के माध्यम से कवर क किया था आज की इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे हिंदी का पैला जो टॉपिक है आपका ौण संग्रशना के बार में देखें रहो हमने दो सब्सेर्शन देखे थे धनी और वर्ण तो इन में अंतर क्या होता है द्ध्वनी क्या है उत चारित रीत रूप है या है तो ये मैं जो उ्चारित ध्वनियों है, उच्चारित ध्वनियों को क्या दे रहीं? एक सिंबल इड़ी प्रतीक दे रहीं. तो भासा की जो सबसे चोटी इकाई है वो या तो ध्वनी है या फिर वर्ण है अगर सबसे चोटी उच्चारित इकाई बोलू तो ध्वनी हो जाएगी सबसे चोटी सबसे चोटी उच्चारित इकाई एक्चली ये कोई टमिलोजी नहीं होगी हाँ ये कह सकते कि भासा की सबस जो एक गले है ना इस गले से लेकरके इस मूट होट जो होट है यहां तक अलग-अलग शेत्र से हमारी यह जो आवाज है यह गुजड़ते वे आ रही है यहां से क्या है यह एक फेरिंग से यहां ठीक है फेरिंग जो हमारा वक्कल कोर्ड होता है जो हमारा ओडियो वोक्स होत तो अलग अलग दबाव के शेत्र से होते हुए जब गुजड़ती है तो उस तरीके से उन उन शेत्रों से पास होते होते उस पर जितना जैसे दबाव लगते जाता है जिस रूप में दबाव लगते जाता है उस रूप में हमारे यह वर्ण या उनका उच्चारण होते रहता तो जैसे अगर मैं बोलू यहाँ पर सबसे नीचे कंठ गला फिक कंठ उसके ठीक उपर में तालू उसके ठीक उपर में इसको बोला जाता है मूर्धा इसके उपर यहाँ पर बोला जाएंगे धन्त और सामने हो जाएंगे हमारे ओष्ट या होट जोएं ठीक है तो कंठ पांच भाग हैं जहां से हमारी आवाज जो निकलते वे आएगी ठीक है अब हवा का दबाव इन चेत्रों पर जिस जिस तरीके से पड़ेगा उस उस चेत्र से हमारे वर्णों का वचारण वहां पर से होता रहेगा ठीक है तो जब वर्ण अगर मैं बोलू तो वर्ण क्या है एक लिखित रूप है और भासा के सबसे छोटी सार्थिक इकाई भी वर्ण ही कहलाती है इसको याद रखिएगा ठीक अब वर्ण दो प्रकार के होंगे वर्णों के प्रकार अगर हम देखें तो वर्ड दो प्रकार के होते हैं एक होते हैं स्वर और एक होते हैं आपका व्यंजन जहांच से देखेगा वर्ड जो हैं वर्ड संग्रशना में हम पढ़ रहें तो वर्ड जो हैं दो प्रकार के होते हैं एक होता है स्वर और एक होता है आपका व्यंजन तो स्वर और व्यंजन में अगर हम बात करें स्वर की सबसे पहले तो स्वर क्या है जब मैंने बोला कि कंट से लेकर के ओष्ठ तक जो हवा है या जो आवाज है जो ध्वनी है वो आ रही है अलग-अलग स्थानों से होते हुए तो हवा या जो ध्वनी है वो सरल रूप में उच्चारित हो जाए या ध्वनी के उच्चारण में कोई ज्यादा कठनाई न हो ठीक है या जो उच्चारित ध्वनी है वो सरलता से उच्चारित हो जाए तो उसको बोला जाएगा स्वर और जब इन ध्वनी के उच्चारण में या जब हवा अलग अलग नग दबाओ इन पे डाला जाएगा तो हवा के अलग अलग छेटर पर पढ़ने वाले दबाओ के कारण दुहनी के उच्चारण में जो कठनाई होगी तो उस प्रकार उच्चारित होने वाले वर्ण है क्या कहलाएंगे आपके वियनजन या दूसरे सबद olacak bang कि swaro की साहता से अच्चारी 한 ba वोड़ वोड़ू को विछन काहा जाता है swar बहुत ही ओच्चारी्ट के जा सकते हैं विछन उच्चारीट के वल स्वaro की साहता है आट तरी है अगर कोई नया बच्चा अगर कोई बच्चा जन्म लेता है, ठीक है, तो जब बच्चा जन्म लेता है, तो सबसे पहले उसके मुह से कौन सी धनी उच्चारित होगी, स्वर या व्यंजन, आप खुद ही देखिए, व्यंजन जो है, स्वरू की साहते से उच्चारित होने वाले वर्ण है, अर्थात, जब उसके मुह से आवाज निकलेगी, तो वो कैसे निकलेगी, इस तरही किसे निकलेगा अर्थात, स्वर क्या है, एक न्यूबॉर्ण के मुह से भी उच्चारित हो सकते हैं, अर्थात, ये आसानी से उच्चारित के जाने वाले वर्ण होते हैं, इनकी अपनी मात्राएं ह होती किवल जो ओवर्ण होता है उस ओवर्ण के अपने कोई मात्रा नहीं होती है तो ये ज्ञान में रखेगा अब बात करें अगर हम स्वर की ठीक है तो स्वरों के अगर हम बात करते हैं तो हिंदी में स्वर की संख्या किती है ग्यारा अब बहुत से लोग देख रहोंगे ये ग्यारा ही नहीं तेरह होती है जो अंक और अहा है अंक और अहा को अभी स्वरों की सेड़ी में नहीं रखा जाता है इना है अयोग वह का जाता है ये किसी के सांद न जुड़ते हुए अपना एक निशिक अर्थ ये वहन करते हैं इसलिए आयोग मतलब जो किसी के सांद न जुड़े वहां मतलब वहन करे अर्था किसी के सांद एड न होते वे भी ये कोई particular अर्थ वहन करते हैं इसलिए इनको आयोगा कि कहा जाता है और इनको स्वरुग के सिर्दी से हटा दिया अब ये गिन्नों के तो एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नौर, देस हैं ये दस है अब इसमें एक और एड किया जाता है री ठीक है री को आड किया जाता है इसमें तो यहां पर से अगर हम देखे तो इनकी संख्या हो गई ग्यारा री को आड इसलिए किया जाता है तो वर्तमान में अगर हम देखें तो री जुकि एक संस्कित का सब्सक्राइब के जाता है तो उच्चारण की द्रिष्टी से अगर मैं देखूं उच्चारण की द्रिष्टी से तो स्वरूं की कुल संक्या कितनी हो गई 11, O, A, E, E, O O, O, R, A, I, O और O, अगर मात्रा के द्रिश्टे से मैं देखूँ तो इससे पहले अगर हम ने पहले बताया था कि जो O होता है उसके अपनी मात्रा नहीं होती है तो O की कोई मात्रा नहीं होती है तो ये तो हड़ गया, तो A E E, E, ये सब मात्रा हैं O, O, A, I, O और O और एक री की मात्रा है तो काउट कीजे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10 तो मात्राओं के द्रिश्टी से अगर हम देखें तो स्वरों की संख्या 10 होती है उस्चारन की द्रिश्टी से देखंगे तो स्वरों की संख्या कितनी होगी 11 होगी, बहुत बार एकजाम में पूछा जाता है और बहुत सारे बच्चे इसमें कन्फ्यूज रहते तो स्पस्ट है, उस्चारन की द्रिश्टी से स्वरों की संख्या 11 होती है मात्राओं के जिसे स्वरुके संक्या 10 होती है और की कोई मात्रा नहीं होती है और मात्राइं केवल स्वरुके होती है केवल और केवल स्वरुके होती है व्यनजनू के कोई मात्रा नहीं होती है इतना आप याद रखेगा ठीक है अब बात करते हैं स्वरु के पकार की, तो स्वरु के अगर हम बात कर रहें, तो एक वर्ड हम देखते हैं मूल स्वर, मूल स्वर किसे कहते हैं, या मूल स्वर क्या होते हैं, ध्यान दीजेगा, मूल का मतलब है, कि वो जो होगा, वो किसी नई चीज को, नई चीज के फॉर्मिशन में कामाएग मूल स्वर और हिंदी में मूल स्वरों को एक और नाम देते हैं हम हरस्व स्वर तो हरस्व स्वर भी इनी को बोला जाता है गुरस्व स्वर या मूल स्वर अगर हम बात करें तो यह होते हैं आपके चार अ ई उ और री इन चारों को बोला जाता है मूल स्वर ठीक है तो यह मू स्वर, दीर्ग स्वर, तो दीर्ग स्वर क्या-क्या होते हैं, इनके अलावा, आ, ई, उ, ए, आ, ओ, और ओ, तो हरस्वरों के अलावा, जो भी स्वर होते हैं, वो क्या कहलाते हैं आपके, दीर्ग स्वर कहलाते हैं, दीर्ग स्वर, ठीक है, आ, ई, उ, ए, आ, आ, ओ, और, तो इनकी संख्या कितनी होती है चार और इनकी संख्या कितनी होती है साथ टोटल कितने होगे ग्यार ठीक है तो इस तरीके से जो स्वर होते हैं उनकी संख्या ग्यार होती है वो यहाँ पर भी हम देख चुके ठीक है अब एक और कहीं कहीं पर आता है आपका प्लूत स्वर क्य जिसमें किवल एक मात्रा का समय लगता है तो ऐसे स्वर जिनमें किवल एक मात्रा का समय लगता है वो हरस्व स्वर कहलाते हैं जैसे अ, ई, उ, री ठीक है और ऐसे स्वर जिनमें दो मात्राओं का समय लगता है जैसे आ, जैसे इ, जैसे उ, जैसे ए, जैसे आ, जैसे ओ, जैसे ज्यादा का समय लगता है उनको हम बोलते हैं प्लुट्स वर जैसे जो यग्य होते हैं जो आपके स्रोत होते हैं जो मंत्र होते हैं ठीक है जो भी सस्कित के सब्द हैं जिनमें आपको तीन या उससे अधिक मात्राओं का समय लगे उनके उचारण में जैसे राम जैसे ओम है न तो राम में हम बोलेंगे इस तरह के से, तो ये चार मात्रा का समय लगा जैसे, तो ये एक प्रती की रूप में इस तरह के से फ्लुत स्वरों को दिखा जाता है, ठीके, तो ये आपका एक जनरल सा इंटोड़क्शन हो गया, स्वरों के प्रकार, हरस्वर, दीरगे स्वर और स्वर, अब एक और आता है यहां पर स्वर क्या होते हैं, ये स्वरों के प्रकार में इतना है देखेगा, लेकिन एक अलग सा है यहां पर स्वर, तो स्वर भी स्वर, जैसे स्वर बेंजन पढ़ेंगा हम अभी, ऐसे यहां पर स्वर होते हैं, तो स्वर क्या होते हैं, जैसे आ, आ, ई, ई, उ, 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 ये एक परिवा, एक family है, ठीक है, ऐसी A, I, ऐसी O और अजी O, तो ये एक family है हम देख रहे हैं, अब आ, ई, ई, उ, O, A, I, O, O, ये कहें, समझाती word कहलाते हैं, अपनी अपनी जाती, एक जैसी जाती के ये word है, तो यहाँ पर जो A और I है, ये मिलकर बनता है, O, प्लस E से, ठीक है, ये किन के मिल से बनेगा, अर्थात, अगर मैं बात कर रहा हूँ, O या A के, E या E से मिलने से क्या बनेगा, अर्थात जैसे अ प्लस E की बात मैं करूँ तो यह क्या हो जाएगा अ ठीक है अर्थात यह क्या है स्व्वाइक तो सवर है दो सवरों के मेल से बन रहा है एक नया सव ठीक हो कहा ऐसे अगर मैं बात करूँ A plus O की तो यह हो जाएगा O ठीक है यह तो ये दो स्वरू के मिल से बन रहे हैं तो इनको बोला जाएगा स्वाइक्त स्वर अर्था स्वाइक्त स्वर कौन कौन से होते हैं A, I, O, O ये चार स्वर ऐसे होते हैं जो स्वाइक्त स्वर कहलाते हैं समझ आई बाद तो ऐसे स्वर जो दो सवरों के मिल से बन रहे हैं मुलता दो सवरों के मिल से बनते हैं ऐसा भाव जिसमें रहता है वो क्या कहलाते हैं सवईक तुस्वर तो इनको ध्यान में रखेगा तो सवरों से सम्दित आपका ये सभी चीज आप याद रखेगा अब कभी कभी क्या होता है कि किताबों में सघोस और अलपप्राण का भी एक concept हमको देखने को मिलता है घोश और अघोश ऐसी अलपप्राण और महाप्राण इस तरीके से हम देखते हैं तो गोस क्या है? सघोस siya? सघोस कही है पर लिखा रहता है बात екए घोस का मतलब होता है गोस एक एक Lady vibration, एक कंपन तो जब हम बोलते हैं, तो बोलती वक्त जब मारे गले में थोड़ा बहुत कंपन रहने हो, जैसे ऑ, जैसे य, जैसे ऑ, जैसे ए, तो ध्यान रखेगा कि सभी सभी सवर जो होते हैं सभी सवर वो क्या होते हैं सघोस होते हैं आरथात जितने भी सवर हैं उनको अगर आप उचारण करोगे तो उनके उचारण के समय हलका भूलका आपका वाइबरेशन या घोसत की जो feeling है वो आपको मिलेगी ठीक है और सभी स्वर सघोस या घोस होते हैं और ये सभी स्वर क्या होते हैं अल्प प्राण होते हैं अल्प प्राण और महाप्राण का प्राण मतलब है वायू, अल्प का मतलब है कम, अर्था जब हम स्वरों का उचारन करते हैं, तो स्वरों के उचारन के समय हमें हवा जो वायू है, वो कम निकलती है, अर्था जितने भी स्वर हैं, उनके उचारन के समय जो प्राण वायू है वो हमारी क्या होती है, कम रिलीज होती है, इसने सभी के सभी स्वर क्या होते हैं, अलप प्राण होते हैं, एक बहुत एक्जामों में, अलड़ी पूछा भी जा चुका है, कि सभी स्वर सघोस होते हैं, और सभी स्वर अलप प्राण होते हैं, इनको आप याद रखेगा, अभ एक terminology के बारे में कि इनके उचारन में कम हवा निकलती है इससे इनको अलपरप्रण बोल दिया गया और उचारन में vibration होता है इससे इनको घोस बोल दिया है ठीक है तो ये ये introduction था आपका सभी जो भी आपका स्वार से संबंदिन हो सकता था ठीक है तो इसके बाद हम आगे वियंजन के बारे में ठीक है वो next video में thank you